नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे इस वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं erectile dysfunction यानी कि स्तंभन दोष की। क्या है erectile dysfunction की प्रॉब्लम? जब एक मेल पर्सन के अंदर उसके लिंग में तनाव की कमी होने लगे या फिर सेक्सुअल इंटरकोर्स के दौरान उसके लिंग में सेंसेशन ना हो, उस स्थिति को हम बोलते हैं erectile dysfunction की समस्या। अक्सर करके देखा जाता है कि erectile dysfunction इन कारणों की वजह से होता है। जनरली आपका एक हेल्दी लाइफ स्टाइल का ना होना, आपका अत्यधिक मात्रा में नशे का सेवन करना, स्मोकिंग करना या फिर धूम्रपान का करना आपकी erectile dysfunction की प्रॉब्लम को क्रिएट कर देता है। साथ ही देखा जाता है कि जब आप जिम जा रहे होते हैं तो जिम जाने पर आप लेते हैं आर्टिफिशियल सप्लीमेंट्स बॉडी मास के लिए, बॉडी बिल्डअप करने के लिए, जो कि आपकी सेहत को नुकसान पहुंचाते हैं और आपकी नसों की खराबी का कारण भी बनते हैं। हम ये बिल्कुल नहीं कहते कि आप जिम जाना बंद कर दें, लेकिन जिम जाने के बाद आप अपनी डाइट में देसी चीज़ों को शामिल करें और आर्टिफिशियल जो उनके सप्लीमेंट्स होते हैं उनको बिल्कुल लेना बंद कर दें, जिसकी वजह से आप erectile dysfunction की प्रॉब्लम से बचे रहेंगे। कभी कभी देखा जाता है कि कुछ प्रॉब्लम की वजह से भी erectile dysfunction हो जाता है, जिसमें अगर आप डायबिटीज़ पेशेंट हैं, आपको कोई स्ट्रोक आया है या फिर आप पैरालाइज्ड हुए हैं, तो ये सारी अवस्थाएं आपके erectile dysfunction की प्रॉब्लम को कहीं ना कहीं खड़ा कर देती हैं। अब अगर समस्याएं होती हैं तो डेफिनेटली उनके समाधान भी कहीं ना कहीं होते ही हैं। तो आज हम आपको बता रहे हैं erectile dysfunction के कुछ ऐसे घरेलू उपाय जिनके थ्रू आप अपनी समस्या को काफ़ी हद तक रिलीफ दे पाएंगे, इसमें रिलैक्स पा पाएंगे। तो शुरुआत करते हैं erectile dysfunction के लिए कुछ घरेलू उपाय के साथ। तो पहला उपाय है लहसुन का। लहसुन में आपको करना क्या है, आपको सुबह उठकर दो लहसुन की कलियों को छील लेना है। इनको सुबह चबाकर गुनगुने पानी के साथ इनका नियमित तौर पर दो से तीन महीने तक सेवन करना है और फिर आप देखिए इसका मैजिक, ये आपके इनफर्टिलिटी की समस्या को दूर करके आपके इरेक्शन की प्रॉब्लम को भी काफ़ी हद तक बेहतर कर देगा। अगला उपाय है मेथी और कलौंजी का प्रयोग। मेथी और कलौंजी का प्रयोग आपको कैसे करना है ये समझ लीजिए। आपको मेथी और कलौंजी को बराबर मात्रा में ले लेना है, उसको पीस लेना है और उसको सुबह और शाम खाने से पहले आधा आधा चम्मच गुनगुने पानी के साथ लेना है और इसका आपको सेवन करना है करीब दो महीने तक, जो आपकी इरेक्शन की प्रॉब्लम को काफ़ी हद तक सही करेगा, बेहतर करेगा। अब बात कर लेते हैं अगले उपाय की। तो अगला उपाय है तरबूज का सेवन। अगर आप तरबूज का नियमित तौर पर सेवन करते हैं तो इसके अंदर मौजूद एक ऐसा सोर्स होता है जो नेचुरल वाइग्रा का काम करता है और आपकी इनफर्टिलिटी की समस्या को भी काफ़ी हद तक बेहतर कर देता है। अगर आप ड्राई फ्रूट्स का सेवन कर रहे हैं तो इसके अंदर मौजूद L arginine, selenium, folic acid का एक मजबूत कॉम्बिनेशन होता है जो आपकी इनफर्टिलिटी की समस्या को दूर करने के साथ ही आपको देता है इरेक्शन में काफ़ी आराम। अगला उपाय है अदरक का सेवन। अगर आप अदरक का सेवन करते हैं तो ये आपके ब्लड के फ्लो को काफ़ी बेहतर कर देता है। इसको आप रस के तौर पे भी ले सकते हैं और अगर आप शहद में मिलाकर इसके रस का सेवन करते हैं तो ये आपकी इम्यूनिटी को भी काफ़ी बेहतर करता है। अब बात अगले उपाय की, तो अगला उपाय है गाजर का सेवन। अगर आप गाजर का सेवन करते हैं तो इसके अंदर मौजूद होता है बीटा कैरोटीन, जो आपके ब्लड को फ्लो करने के साथ ही आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करता है, साथ ही आपकी इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम को भी काफ़ी हद तक बेहतर कर देता है, उसको रिलैक्स कर देता है। अब बात अगले उपाय की, तो अगला उपाय है चुकंदर का सेवन। अगर आप चुकंदर का सेवन करता है तो ये आपके सेहत के खजानों में से एक है। इसके अंदर होता है एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण, साथ ही इसमें होते हैं एंटीऑक्सीडेंट भी, जो आपके शरीर की स्वेलिंग को कम करते हैं, आपकी नसों की खराबी को दूर करते हैं और आपके ब्लड के फ्लो को प्रॉपर कर देते हैं, उसे अच्छा कर देते हैं। और लास्ट उपाय है सूरजमुखी और कद्दू के बीजों का सेवन। अगर आप इन बीजों को पीस कर इनका सेवन आधा आधा चम्मच सुबह शाम पानी के साथ करते हैं तो ये आपके स्पर्म की क्वालिटी को बेहतर करने के साथ ही आपकी इरेक्शन की प्रॉब्लम को बिल्कुल ख़त्म कर देता है। तो आज हमने जाना erectile dysfunction की प्रॉब्लम के बारे में, साथ ही हमने जाने कुछ ऐसे अचूक घरेलू उपाय जिनके थ्रू आप अपने erectile dysfunction की प्रॉब्लम को काफ़ी हद तक रिलैक्स कर सकते हैं, उसमें राहत पा सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आप erectile dysfunction की प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं और आप इस विषय पर हमसे बात करना चाहते हैं तो आप हमारे भारत होम्योपैथी डॉक्टर्स की टीम से संपर्क कर सकते हैं। नंबर्स आपके स्क्रीन पर हैं। आज के वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में आपसे फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार।